प्रधानमंत्री जी, आपने व्यक्तिगत तौर पर मेरी मां को इतना आदर और सम्मान दिया। मेरे परिवार की संकट की घड़ी में आप हमारे साथ खड़े रहे। मैं आपकी ऋणी हूं।
नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। बीजेपी की चर्चित नेत्री रही पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय sushma swaraj की बेटी Bansuri Swaraj को दिल्ली भाजपा ने मंत्री बनाया है। बांसुरी स्वराज ने 2019 में अपने मां के निधन के बाद श्रद्धांजलि कार्यक्रम में जो अपने भाव की अभिव्यक्ति की थी वो उनका स्पीच काफ़ी Viral हुआ था और एक बार फिर से वो Viral हो रहा है।
यहाँ उपस्थित सभी दलों के नेतागण तथा मां की स्मृति में पधारे बंधुगण, आज आप यहाँ दल और विचारधारा की भिन्न-, भिन्नता को छोड़कर मेरी मां को श्रद्धांजलि देने यहाँ आए, मैं बहुत आभारी हूं। जीवन के भीषण से भीषण संग्राम में भी मेरी मां संयमित थी, अनुशासित थी, मर्यादित थी। सरकारी पक्ष हो या विपक्ष, संसद की तेज तर्रार तकरार के बाद सेंट्रल हॉल के बटर टोस्ट, कॉफी और गपशप पे वो अपने राजनीतिक विरोधियों को मोह कर मित्रों में तब्दील करने वाली मेरी मां थी। व्यक्तिगत रूप से वो बहुत सरल थी और बहुत ही सुलझी हुई शख्सियत थी। मेरे लिए तो वो प्रेम, समझदारी और सीख का भंडार थी। दुनिया में मेरी सबसे अच्छी दोस्त, she was my best friend. उनकी 42 वर्ष की राजनीतिक तपस्या में आप सभी का कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में योगदान था, उसके लिए मैं आप सभी की शुक्रगुजार हूं। प्रधानमंत्री जी, आपने व्यक्तिगत तौर पर मेरी मां को इतना आदर और सम्मान दिया। मेरे परिवार की संकट की घड़ी में आप हमारे साथ खड़े रहे, मैं आपकी ऋणी हूं। भारतीय जनता पार्टी की शीतल छाया में मेरी मां ने अपनी राजनीतिक सफर की पूर्ति करी। उनको पहचान देने वाली भारतीय जनता पार्टी की मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। मंच पे बोलने वाले सभी वक्ताओं ने आज मेरी झोली इतनी अच्छी स्मृतियों से भर दी है कि आने वाला कठिन रास्ता मैं और मेरा परिवार आपकी दी हुई इन्हीं स्मृतियों के सहारे काटने का प्रयास करेगा। कहते हैं कि दुख बांटने से घटता है और खुश-, खुशी बांटने से बढ़ती है। आप सभी यहाँ आज आए और हमारे, हमारे परिवार का गम बांटा।
इसमें मैं अनुराधा पौडवाल जी और उनके सहयोगी कलाकारों का भी तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आज उन्होंने अपनी गायकी से ऐसा भक्ति और प्रीति का माहौल बांधा कि इस दुखद घड़ी में भी कुछ क्षण सुकून के हमें नसीब हुए। बहुत बहुत धन्यवाद।
जैसा कि आपने देखा और सुना, बांसुरी स्वराज का ये संबोधन दिल को छू लेने वाला है। उन्होंने प्रधानमंत्री समेत तमाम गणमान्य लोगों का जिस तरीके से आभार व्यक्त किया था और जो संबोधन दिया था, उसी समय लगा था कि राजनीतिक एंट्री इनकी होगी। और अभी जब मणिपुर पर सुनवाई हो रही थी, उस समय बांसुरी स्वराज ने बतौर एडवोकेट राजस्थान, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल का मामला कल ही उठाया था और अब खबर आ रही है कि उन्हें प्रदेश भाजपा में मंत्री बनाया गया है। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.